हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel medicine talk में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ड्रोटावेरिन और मेफेनामिक एसिड टैबलेट के बारे में, जो कि पेट दर्द को ठीक करने वाली एक बेहतरीन दवा है। पेट में दर्द रहना, मरोड़ महसूस करना एक आम बात है, खास करके महिलाओं में पीरियड्स के दौरान बहुत ही ज़्यादा पेट दर्द रहता है। तो इसलिए इस वीडियो में हम इस ड्रोटावेरिन और मेफेनामिक एसिड की कॉम्पोजिशन जो टैबलेट के हैं उसके यूज़ के बारे में पूरी विस्तार से जानने वाले हैं। जानने वाले हैं इसकी क्या क्या पॉपुलर ब्रांड नेम्स मिल जाती है, यानी किस नाम से इसे आसानी से खरीद सकते हैं, इसकी क्या डोज दी जाती है पेशेंट को, क्या इसे महिलाओं में पीरियड्स के दौरान देने सेफ रहती है कि नहीं, इसके अलावा इस टैबलेट को लेने की वजह से क्या क्या आपको कॉमन साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और अंत में इसकी कुछ सावधानियाँ यानी कौन कौन से पेशेंट से जिन्हें यह टैबलेट नहीं लेनी होती है उसके बारे में भी जानेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके, और इसी तरह के मेडिसिन से जुड़ी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए वीडियो को जल्द से जल्द शुरू कर लेते हैं। इस टैबलेट में ड्रोटावेरिन 80 mg और मेफेनामिक एसिड 250 mg present रहती है, जिसमें कि ड्रोटावेरिन एक एंटी स्पाज्मोटिक ड्रग है जो कि आपके पेट दर्द को यानी पेट में होने वाली मरोड़ को कम करने का कार्य करती है। साथ ही मेफेनामिक एसिड एक non steroidal anti inflammatory drug है जो कि केमिकल मैसेंजर्स जो कि दर्द को प्रोड्यूस करता है, यानी दर्द का जो कारण रहती है केमिकल मैसेंजर्स उनको ब्लॉक करने का कार्य करती है। और इसके अगर पॉपुलर ब्रांड नेम्स का बात की जाए तो इसके आप Drotin M, Dorosys M, Lysospas, Drotikind M, Dovrin M और भी कई अलग अलग ब्रांड नेम के साथ आसानी से खरीद सकते हैं, और साथ ही साथ इसे मार्केट में इजीली आपको अवेलेबल मिल जाती है। अब इसके यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से जान लेते हैं, यानी किन किन बीमारियों में इस टैबलेट को उपयोग किया जाता है। तो जैसा कि हमने आपको बताया, सामान्यतः इस टैबलेट का उपयोग Abdominal pain यानी पेट दर्द को कम करने के लिए किया जाता है। तो जैसे कि यदि किसी महिला है जिसको पीरियड्स के दौरान बहुत ही ज़्यादा पेट दर्द हो रहा है, क्रैम्प्स आ रही है या उसे लोअर बैक पेन हो रही है, तो इस कंडीशन में उन्हें ड्रोटावेरिन और मेफेनामिक एसिड की जो कॉम्पोजिशन की टैबलेट आती है उसे महिला को दी जाती है और उन्हें इन्हें दर्द से राहत मिल जाती है। इसके अलावा यदि कोई व्यक्ति है जिसे अपच के कारण पेट में दर्द हो रहा है तो उस दर्द को कम करने के लिए भी ये उसे यह टैबलेट दी जाती है, चाहे वो पुरुष हो या महिला हो, दोनों ही इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को पथरी की समस्या है, जैसे कि किडनी स्टोन हो गया या गॉल ब्लैडर स्टोन हो गया, तब भी पेट में बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द रहता है, तो उस दर्द से राहत दिलाने के लिए भी डॉक्टर के द्वारा उन्हें यह टैबलेट दी जाती है। साथ ही व्यक्ति को यदि दस्त चल रही है, दस्त के कारण पेट में मरोड़ महसूस हो रही है, क्रैम्प्स आती है, तो उस कंडीशन में भी उन्हें यह दवा दी जाती है और उन्हें पेशेंट को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। या यदि किसी अन्य कारण से भी व्यक्ति को पेट में दर्द हो रही है, मरोड़ हो रही है, ऐंठन महसूस हो रहा है, तो उस कंडीशन को ठीक करने के लिए भी उन्हें व्यक्ति को ड्रोटावेरिन और मेफेनामिक एसिड की जो कॉम्पोजिशन की टैबलेट आती है उस टैबलेट को दी जाती है, जिससे उनके पेट का दर्द कम हो जाता है। तो इस तरह से इसके यूज़ के बारे में पूरे विस्तार से आपको हमने बता दिया है। आशा करता हूँ आपको अच्छी तरह से समझ आई होगी। इसके यूज़ को पूरे विस्तार से जान लेने के बाद अब जान लेते हैं इसके डोजेस के बारे में, यानी व्यक्ति को इस टैबलेट को कैसे लेना होता है, दिन भर में इसकी क्या डोज दी जाती है। तो सामान्यतः जो डोज दी जाती है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले किसी एडल्ट व्यक्ति को ये किसकी डोज दी जाती है उसके बारे में बताता हूँ। तो किसी भी एडल्ट व्यक्ति को इसे एक टैबलेट दिन भर में दो बार या फिर अधिक आवश्यकता हो तो तीन बार भी दी जा सकती है। या फिर यदि एक टैबलेट लेने के बाद व्यक्ति का पेट दर्द ठीक हो जाता है तो उसे एस ओ एस यानी जब ज़रूरत हो तब लेने की सलाह दी जाती है। साथ ही यदि कोई बच्चा है जिसका उम्र छः साल से लेकर बारह तेरह साल की उम्र है तो उस वक्त वह बच्चे को आधी टैबलेट दिन भर में एक बार या फिर बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तो दो बार दी जाती है, जिससे कि उनका पेट दर्द ठीक हो जाता है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जान लेते हैं, यानी इस टैबलेट को लेने के बाद व्यक्ति को क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है। तो सामान्यतः जो भी साइड इफ़ेक्ट्स हो सकती है या देखने को मिलती है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो व्यक्ति को नोजिया वॉमिटिंग हो सकती है, डायरिया यानी दस्त लग सकती है, ड्राइनेस इन माउथ यानी मुंह में सूखापन महसूस हो सकता है, इनडाइजेशन यानी खाने नहीं पचने की समस्या हो सकती है, हार्ट बर्न हो सकती है, हाइपोटेंशन यानी व्यक्ति का बीपी डाउन हो सकती है तथा इंसोम्निया यानी नींद नहीं आने जैसी समस्या हो सकती है। यदि आपको ये या इसके अलावा कोई अन्य साइड इफेक्ट देखने को मिले तो आप तुरंत से इस दवा को लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर से मिल लें ताकि आपको इसका बेहतर ट्रीटमेंट दी जा सके या फिर आपको दवा बदल कर दी जा सके। और अंत में इसके वार्निंग्स यानी सावधानियों के बारे में जान लेते हैं, यानी किन व्यक्तियों को यह टेबलेट नहीं लेनी होती है। तो Pregnancy में सामान्यतः इस टेबलेट को अवॉइड की जाती है, लेकिन यदि आपके डॉक्टर के द्वारा यह टेबलेट आपको एडवाइस की जाती है तो उनके अनुसार डोज थोड़ी सी कम करके वो अपने अनुसार दे सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी आपको दे दिया हूँ। वीडियो कैसे लगी वीडियो को लाइक करके जरूर बताइए और इसी तरह के मेडिसिन जुड़ी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल Medicine Talk को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।